नमस्कार दोस्तों, 11 November 2021 के episode में Khanderao Ahilya को धन्यवाद देते हुए कहता है, तुमने मुझे दस्तावेज पढ़ने के लिए कहे थे, इसीलिए मैं मैं इस इस पर Ahilya Khanderao को कहती है, पर मेहनत तो आपने ही की थी और हर किसी को उसका अधिकार और उसका मान प्राप्त करने का हक है। और दोस्तों उतने में ही हरकू रानी साहब आ जाती है और कुछ डरी हुई हरकू रानी साहेब रेणु ऐसा कहकर Ahilya को वाड़े से बाहर ले जाती है। Ahilya, Khanderao और हरकू रानी साहिब दौड़ते दौड़ते वाड़े से बाहर जाते हैं और जैसे ही Ahilya वाड़े के बाहर आ जाती है वो देखती है कि उसकी सहेली रेणु बीच में बैठे हुए रो रही है और उसके इर्द गिर्द सारी औरतें और कुछ विधवा औरतें भी खड़ी है। Ahilya ये बात समझ जाती है कि यहाँ कुछ अघटित होने वाला है और इसीलिए Ahilya रेणु के पास जाकर सबको रुकाते हुए पूछती है, ये सब क्या हो रहा है। Ahilya को जवाब देते हुए यमुना बाई कहती है, आज सुबह पराये मर्द के साथ टकराव की वजह से इसके सर से पल्लू हट गया था और इसका नंगा सर सभी मर्दों ने देख लिया था और इसीलिए हम अब इसका शुद्धिकरण कर रहे हैं। इतने में ही रो रही रेणु Ahilya को पूरी कहानी बता देती है कि कैसे गलती से उसकी और परीक्षित की टक्कर हो गई थी और उसी के बीच उसका सिर का पल्लू उसके सिर से हट चुका था। यह सुनते ही Ahilya सबसे सवाल पूछते हुए कहती है, रेणु के सिर से पल्लू तो गलती से हट गया था, अब धक्का लग गया और उसमें पल्लू हट गया, तो इसमें रेणु अशुद्ध कैसे हुई? इस पर एक विधवा Ahilya को जवाब देते हुए कहती है, तूफान में भी एक विधवा के सिर से पल्लू नहीं हटना चाहिए और उसका नंगा सर किसी को नहीं दिखना चाहिए। इस पर Ahilya सबको सवाल पूछते हुए कहती है, एक वस्त्र का टुकड़ा एक स्त्री का अस्तित्व कैसे बन सकता है? अगर कोई लड़की विधवा है तो क्या उसे जीने का अधिकार नहीं? क्या उसे अपने हक पाने का अधिकार नहीं है? और इसके बाद Ahilya द्वारका के पास जाकर द्वारका से कहती है, मैं इन बाकी औरतों को तो समझा नहीं पाऊंगी, लेकिन आई साहेब आप तो अलग सोच रखती हो ना, तो आप तो इन सबको रुकाइए, कहिए इनसे कि ये सब गलत कर रहे हैं। लेकिन उल्टा द्वारका Ahilya से कहती है कि Ahilya, नई सोच रखना मतलब अपनी रूढ़ी परंपराओं को भूल जाना, ऐसा नहीं होता। रेणु एक विधवा है और उसे इस रूढ़ी परंपराओं का पालन करना ही होगा। इतने में ही पीछे से यमुना बाई और रखमा कहती है, सुबह जब इसके सिर से पल्लू हट गया था तब सिर्फ वह परीक्षित ही नहीं था, वह पहाड़े पर खड़े बाकी सैनिक और बाकी मर्द भी थे। इतने में ही द्वारका Ahilya से कहती है, और Ahilya तुम हमेशा कहती हो ना कि राजाओं को सिर्फ अपना अधिकार इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, उसे अपने प्रजा का भी मत लेना चाहिए। तो अब देखो, प्रजा का मत यही है कि रेणु की शुद्धि होनी चाहिए और अगर कोई राजा प्रजा का मत नहीं लेता तब वो एक कुशल राजा की हार है। और उतने में ही पीछे से और एक औरत कहती है कि हमें इन रूढ़ी परंपराओं का पालन करना ही होगा, अगर और अगर हमने ऐसा नहीं किया तो हम नरक में चले जाएंगे। और उतने में ही पीछे से यमुना बाई कहती है, ये रेणु इधर उधर बच्चों की तरह दौड़ती है, घूमती है, ये सब शोभा देता है क्या उसे? इस बात पर चिढ़ते हुए Ahilya सबको सवाल करते हुए कहती है, यही नरक है और यही स्वर्ग है, हम जो यहाँ करेंगे वो हमें यही भुगतना पड़ेगा। और ये कैसी परंपरा है, क्या विधवा हंस नहीं सकती, भाग नहीं सकती? ऐसे, ऐसा कौन सा गुनाह किया है इस विधवा ने कि जिस बात की सज़ा उसे मिल रही है? इतने में ही द्वारका Ahilya से कहती है, Ahilya तुम रानी हो, इसका मतलब ये नहीं कि तुम रूढ़ी और परंपराओं को भूलने के लिए कहोगी। इन सबको यही लग रहा है कि रेणु का शुद्धिकरण होना ही चाहिए और रेणु का शुद्धिकरण हो के रहेगा। और इसके बाद रेणु के आसपास खड़ी सारी औरतें मटके में पानी लेकर, अब दोस्तों इस मटके में पानी है या फिर गंगा जल है ये पता नहीं, शायद गंगा जल ही होना चाहिए। इस मटके, मटके का गंगा जल लेकर रेणु के पास आने लगती है। उतने में ही पीछे खड़ा Khanderao पीछे से आवाज़ देता है और कहता है, रुको, रेणु का शुद्धिकरण नहीं होगा। मैं युवराज Khanderao holkar यह आदेश देता हूँ कि रेणु का शुद्धिकरण नहीं होगा। Khanderao की ये तीखी आवाज़ सुनकर सभी लोग अपनी गर्दनें नीचे करते हैं और सभी औरतें वहाँ से निकल जाती है। सभी के जाने के बाद द्वारका Khanderao से कहती है, वाह Khanderao, आज तुमने साबित कर दिया कि राजा को सिर्फ अधिकार चलाना आता है और उसे कर्तव्य, कर्तव्यों की कोई फिक्र नहीं होती। उसे तो बस लोगों का भला करने के आड़ में बस अपनी जिद पूरी करनी होती है। और दोस्तों इसके बाद सभी लोग वहाँ से निकल जाते हैं और इसी तरह रेणु का शुद्धिकरण नहीं होता और रेणु अपमानित होने से बच जाती है। और दोस्तों इसके बाद जब Ahilya Khanderao के कक्ष में आती है तो Khanderao को धन्यवाद देते हुए कहती है कि मैं बहुत खुश हूँ कि आपने मेरा साथ दिया। इस पर Khanderao Ahilya को कहता है कि Ahilya, मुझे तो तुम्हारा साथ देना ही था क्योंकि मैं तुमसे प्यार जो इतना करता हूँ और मैं ये जानता हूँ कि तुम हमेशा दूसरे के भलाई के लिए ही सोचते हो, लेकिन Ahilya, अगर रेणु के सिर से पल्लू नहीं गिरता तो इतना सारा बखेड़ा खड़ा ही नहीं होता। रेणु को एक, रेणु एक विधवा है और उसे अपनी रूढ़ी और परंपराओं का पालन करना ही होगा। Ahilya Khanderao की ये बात सुनकर अचंभित हो जाती है और कहती है, मुझे तो लगा आपको भी ये सब बातें गलत लग रही है। लेकिन Ahilya उसके बाद Khanderao से कुछ पूछे कुछ कहे, उतने में ही वहाँ तुकोजी आ जाता है और राजपूताना मुहिम की तैयारी के लिए Khanderao को वहाँ से लेकर जाता है। और दोस्तों यही आज का episode ख़त्म हो जाता है। दोस्तों आपको आज का episode कैसा लगा, Ahilya ने जो कुछ भी किया वो सही था या गलत, आपकी राय हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए और वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए। धन्यवाद।